जीवन में समस्याओं का दौर खत्म होना चाहिए। अब हमें सत्य का ज्ञान प्राप्त होना चाहिए। दुख, दर्द और गमों से छुटकारा मिलना चाहिए। अब हमें खुशियां ही खुशियां और जीवन में शांति मिलनी चाहिए। हमारे कार्यक्रम से प्यार है तो अभी सब्सक्राइब करना चाहिए। मेरे प्रिय शिष्यों, साधकों और आज के हमारे सभी प्रबुद्ध नवीन दर्शकों, स्वागत है आप सभी का मार्च महीने के इस राशिफल के कार्यक्रम में। वृषभ राशि के लिए मार्च महीना बहुत कुछ खास लेकर आया है। एक तरफ मौसम अपना मिजाज बदल रहा है, जिसमें मैंने आपको कहा था कि सूरज में गर्मी है लेकिन हवाओं में ठंडक है, और ग्रह भी अपनी चाल बदल रहे हैं, लेकिन ये चाल आपकी तकदीर को भी बदल सकती है। वृषभ राशि वाले लोगों के मार्च महीने की खुशी के पर्व कहे जा सकते हैं। मार्च महीने की शुरुआती खुशी से भरे हुए रंगों के पर्व होली से होगी, वहीं मध्य में मिलेगा मां दुर्गा का आशीर्वाद नवरात्रि के रूप में, और अंत में जाते जाते हनुमान जी देंगे नया जोश और जुनून, बेहतर जीवन को जीने की उम्मीद और विश्वास हनुमान जयंती के रूप में। तो वृषभ राशि वाले लोगों को आज जानकारी मिलेगी कि उनका व्यापार कैसा रहेगा मार्च में, फाइनेंशियल कंडीशन कैसे रहेगी, माताओं, बहनों और महिलाओं के लिए कैसा रहेगा, साथ में स्टूडेंट्स का हाल भी जानेंगे। वहीं सेहत और दुश्मनों का हाल जानते जानते अंत तक हम पहुंचेंगे जॉब एंड करियर की तरफ। इस वक्त आप जो स्क्रीन पर स्ट्रिप जा रही है उस पर देख पा रहे हैं व्रत, पर्व, त्योहार, ग्राफ, गंडमूल नक्षत्रों की जानकारी। अगर आप इस महीने को शुभ या मांगलिक कार्यों को खरीदारी या ट्रैवल करने जा रहे हैं तो कौन सी डेट आपके लिए अच्छी और कौन सी अशुभ है, यह भी मैंने बताई है। तो आइए शुरुआत करते हैं वृषभ राशि के लिए कैसा रहेगा मार्च महीना। इसके लिए सबसे पहले मैं आपको कुंडली बता दूं कैसी बनने जा रही है। इस वक्त आपकी टेलीविजन की स्क्रीन पर या जो भी आप स्क्रीन देख रहे हैं वहां पर थर्ड हाउस में देखिए राहु विराजमान है। सिक्स हाउस में देवताओं के गुरु बृहस्पति अभी बारह अक्टूबर तक रहेंगे। सेवंथ हाउस में रोचक योग बनाकर विराजमान है मंगल, और वो भी स्वग्रही है, लेकिन सिर्फ सात दिन तक है, लेकिन ये सात दिन आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे। यहां सात तारीख के बाद ही एट्थ हाउस में चले जाएंगे, जहां पर शनि ऑलरेडी विराजमान है, बनेगा अंगारक दोष। नाइन्थ हाउस में शनि के घर में केतु विराजमान है। टेंथ हाउस में तीन ग्रहों का जमावड़ा है, सूर्य, बुध और शुक्र। बड़ा सुंदर राजयोग है, लेकिन बहुत कम दिनों के लिए है। शुरुआत में बुध आदित्य योग और लक्ष्मी नारायण योग रहेगा, लेकिन दो तारीख को शुक्र चले जाएंगे इलेवंथ हाउस में, स्वर्ग उच्च राशि के बन जाएंगे और पीछे पीछे बुध भी रवाना होंगे और बनेगा लक्ष्मी नारायण योग। लेकिन शुक्र सिर्फ छब्बीस तारीख तक वहां रहेंगे, फिर वो चले जाएंगे ट्वेल्थ हाउस में। चौदह तारीख को सूर्य भी अपनी राशि बदलेंगे, टेंथ हाउस को छोड़ इन दोनों का साथ देने के लिए इलेवंथ हाउस में पहुंच जाएंगे।
इन्हीं सब कॉम्बिनेशन के आधार पर मैंने तैयार किया है आपका राशिफल। शुरुआत करते हैं व्यापार की। देखिए, बिजनेस का जो हाउस है सेवंथ हाउस, जहां पर आठ नंबर लिखे हुए दिखाई दे रहे हैं, वहां पर मंगल विराजमान है। मंगल को अगर आप लिखते हैं इंटरनेट पर मार्स प्लेनेट लिखिए तो वो लाल रंग का एक गोला दिखाई देता है। लाल शरीर में खून है। जब हमारे अंदर एग्रेसिवनेस होती है, एनर्जी बहुत अच्छी होती है, तो जोश और जुनून होता है, थोड़ा तेज होता है, गुस्सा आता है, तो हमारा शरीर में चेहरे पर लाल लाल दिखाई देता है। यानी ये जोश और जुनून से शुरुआत आपकी हो सकती है। कहीं एक और दो तारीख को होली है, ये होली का त्यौहार आपके चार पांच तारीख तक नहीं पहुंच जाए, यानी खुमार, कुछ नशे में धुत, वो सब नहीं होना चाहिए। जब तक होली है तब तक रहिए, उसके बाद अगले पांच दिन तक आप कमर कस के तैयार हो जाइए अपने व्यापार के लिए, क्योंकि फाइनेंशियल ईयर क्लोजिंग जो अपन बोलते हैं, मार्च महीना चल रहा है। किसी को मार्च में फोन लगाओ कि भाई बिजी हो, तो वो कहता है जी अभी तो बात ही मत करो भैया, मार्च चल रहा है। पहले तो हमें समझ नहीं आता था कि मार्च में होता क्या है, लेकिन अब धीरे धीरे समझ में आने लगा है कि फाइनेंशियल व्यापारी लोगों के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। तो ये इंपॉर्टेंट सारे काम आप शुरुआत में ही पूरे कर लीजिए, क्योंकि मंगल आपको जोश देंगे। फिर वो एट्थ हाउस में चले जाएंगे, मंगली तो आप बनेंगे ही बनेंगे, साथ में अंगारक दोष बनेगा, उससे आपको गुस्सा आएगा। और यहाँ शनि की तीसरी दृष्टि कर्म स्थान पर होगी मंगल के साथ बैठने से, और ऑलरेडी आपको शनि की ढैया चल रही है, तो शनि शनि चले जो शनिश्चर होगा। इसके लिए मैं ये चाहता हूं कि आप अपने एम्प्लॉयज, सबॉर्डिनेट्स, अपने ऑफिसर, बॉस, जो भी आपके बिजनेस पार्टनर है, तो उन पर आपका चीखना चिल्लाना, कुछ आपके वाणी पर कंट्रोल नहीं रहेगा, क्योंकि एट्थ हाउस में शनि मंगल सेकंड हाउस धन भाव को देखेंगे तो कुछ पैसा फंसना, नुकसान, धोखा, डिले होना पैसा आने में, आपकी जो एंट्रीज आपको व्यापार में बराबर करनी है, जिसको आपको पैसा देना है वो आप टाइम पे दे नहीं पाएंगे, जिसका आपको चाहिए वो नहीं आ पाएगा। कुछ इश्यूज आपके मनी मैटर को लेकर रहेंगे, लेकिन आप थोड़ा कमर कस के तैयार हो जाएंगे। शुरुआती दौर में दो से छब्बीस तारीख तक परफेक्ट योजना बनाते हैं, जो कि इलेवंथ हाउस में शुक्र उच्च राशि के रहेंगे, तो इनकम के नए नए सोर्स भी डेवलप हो जाएंगे। साथ में आप अपने बिजनेस को बेहतर दिशा दे पाएंगे। आप सारे जरूरी काम को पहले ही निपटा लेंगे तो आपके पास टाइम बच जाएगा मार्च में, जिसमें आप अगले साल जो एक अप्रैल से फाइनेंशियल ईयर शुरू होता है उसमें नई योजनाएं आप बना पाएंगे। अन्यथा यह डिस्टर्ब कर देगा आपको, ये ध्यान रखिएगा। बढ़ते आगे और बात करते हैं उन लोगों की जो कि महिलाएं हैं, कामकाजी हो या आप नौकरी करती हैं, बिजनेस करती हैं। साथ में आपके संतान का सुख कैसा रहेगा। सेवंथ हाउस में मंगल विराजमान है जो कि पति के घर में है, तो आपके लिए एक खुशखबरी यह है कि इस महीने आप पति पत्नी कुछ मांगलिक कार्यों को संपन्न कर सकते हैं। कोई बर्थडे आ रहा है, किसी की शादी है, तो शरीक हो सकते हैं और अच्छे ढंग से एंजॉय उसको कर सकते हैं। लेकिन सात तारीख के बाद अगर यह है तो शनि मंगल का दोष बन जाएगा, जिस वजह से मैं ये चाहता हूं कि पहले जो रोचक योग बनेगा सात तारीख तक उसका लाभ ले लीजिए मंगल का, अन्यथा पति को ज्यादा डिस्टर्ब सात तारीख के बाद आपको नहीं करना है।
आपको चीजों को इंप्रूव करना है और पति के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलना है। एक तरफ तो ऑफिस में उनको टेंशन, आप घर पर आकर खुशनुमा वातावरण के साथ एक गर्मा गर्म चाय का प्याला अगर वो पीते हैं तो जरूर दीजिए, और आप खूबसूरत बनकर सोलह श्रृंगार करके जैसे पति का एक इंतजार करती है, सजना है मुझे, जो गाना एक था मुझे इस वक्त पूरा याद नहीं है, लेकिन वैसे ही आपको सजना होगा। आपको अपने पुराने दिन याद करने होंगे और पति पत्नी के बीच में एक नया मार्च, एक रोमांस लेकर आ सकता है। इसके लिए शुक्र भी आपका पूरा साथ देगा कि वो इलेवंथ हाउस में शुक्र पहले टेंथ हाउस में फिर इलेवंथ हाउस में परफेक्ट रहेगा। कोशिश करेगा पति से लेने की बजाय पति के मनपसंद खाना बनाया जाए, पति को जो गिफ्ट चाहिए, जो उनकी जरूरत है वो दिया जाए, सरप्राइज गिफ्ट दिया जाए, सरप्राइज पार्टी दी जाए, ये सब देंगे तो बड़ा अच्छा रहेगा। इस महीने संतान का सुख भी आपको बहुत अच्छा मिलेगा। हालांकि संतान के घर के लॉर्ड बुध पहले तो षडाष्टक दोष बनाएंगे, फिर नीच राशि हो जाएंगे। इस महीने आपके बच्चों का कोई रिजल्ट आने वाला है तो वैसा नहीं आएगा जैसा आप चाहती हैं, लेकिन फिर भी आपको अपने आप को कंट्रोल रखना पड़ेगा। एट्थ हाउस में अंगारक दोष किसी प्रकार का चोट, हड्डियों में तकलीफ दे सकता है, घुटनों में दर्द, पैरों में तकलीफ, कमर में कोई तकलीफ, गिर सकती है, सीढ़ियों से चोट लग सकती है। इन सब चीज़ों से आप घबराएं नहीं, लेकिन अलर्ट जरूर रहिए। बाथरूम में भी स्लिप हो सकती है, तो अच्छे ढंग से आपको अपने सब रूटीन को मेंटेन करना पड़ेगा। खुशी की बात यह है कि इस महीने कुछ खर्चा आपसे अच्छा ढंग से, अच्छे ढंग से होने वाला है। इस खर्चे में पैसा ज़्यादा खर्च होगा लेकिन उतना लाभ नहीं मिल पाएगा, तो, तो बड़े अच्छे ढंग से आपको शॉपिंग करनी पड़ेगी। इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स को इस महीने नहीं खरीदेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। कुल मिलाकर यह महीना अच्छा ही गुजरेगा। बढ़ते आगे हमारे स्टूडेंट्स और संतान से सुख का हाल जानते हैं। इसके लिए हमें फिफ्थ हाउस पे पहुंचना पड़ेगा। फिफ्थ हाउस के लॉर्ड बुध पहले तो षडाष्टक दोष, बाद में नीच राशि हो जाएंगे दो मार्च के बाद, और फिर दो मार्च से फिफ्थ हाउस को ही अपने सातवीं दृष्टि से बुध देखेंगे। जो भी लोग banking, finance, accounting, business management, consultancy या सर्विस प्रोवाइडिंग काम से जुड़े हुए लोग हैं, उन लोगों के लिए इस महीने थोड़ा सा कठिन समय रहेगा। उन लोगों के लिए और भी कठिन है जो लोग ये पढ़ाई अभी कंप्लीट कर रहे हैं और जॉब की तलाश कर रहे हैं। तो जो जॉब, जॉब सेटिस्फैक्शन, प्लेसमेंट होना, जो कैंपस सिलेक्शन होता है, उसमें थोड़ी दिक्कतें इस महीने आपको आ सकती है। हाँ, अगर आप इस महीने कोई फर्दर एजुकेशन के लिए जाना चाहते हैं, वो भी मैनेजमेंट हो, तो आपके लिए वक्त अच्छा कहा जा सकता है। कुल मिलाकर आपके लिए यह महीना डट के मुकाबला करने का मेहनत का रहेगा, लेकिन इस महीने आपका डिस्ट्रैक्शन लेवल बहुत ज़्यादा रहेगा। आप कई बार तो ओवर कॉन्फिडेंट हो जाएंगे, कॉन्फिडेंस फ्लक्चुएट बहुत करेगा। कभी तो आपको लगेगा मेरे को सब आता है, बहुत अच्छा चल रहा है, कभी लगेगा मैं तो ब्लैंक हो चुका हूं। ये फ्लक्चुएशन आपको कहीं नुकसान पहुंचा सकता है। इसलिए रोजाना ही आपको पढ़ाई करनी होगी, एक रूटीन को मेंटेन करना पड़ेगा। हालांकि ये रूटीन पूरा चलने नहीं देगा बुध, लेकिन आपको इससे लड़ाई लड़नी पड़ेगी, तब जाकर ये महीना अच्छा गुजर सकता है। बढ़ते आगे बात करते हैं सेहत की और हमारे दुश्मनों की। यहां पर सिक्स हाउस में एज यूजुअल अभी बृहस्पति विराजमान है। बृहस्पति ओवरऑल सिक्स हाउस में हो तो उधर रोग देते हैं, यानी पेट की तकलीफ देते हैं। पेट में गैस, एसिडिटी, कब्ज, जलन, मोटापा, अननेसेसरी का वजन बढ़ जाना, ये सब चीजें देते हैं। इसमें अगर आप पुखराज पहनते हैं तो और नुकसान करता है ये। यहां पर एक चीज ध्यान रखनी होगी, कि जो शुक्र है सिक्स हाउस के लॉर्ड अपने से सिक्स हाउस में चले जाएंगे, यानी इलेवंथ हाउस में दो तारीख से छब्बीस मार्च तक। ये शुक्र जन्य रोग दे सकता है। अगर आप ऑलरेडी लिवर, किडनी और किसी प्रकार की शुगर से परेशान हैं तो ये परेशानी आपकी बढ़ सकती है। अगर आप अगर आप परेशान नहीं हैं तो आप ऐसे खान पान और रूटीन से बचिए, कहीं आने वाले टाइम में ना हो जाए, क्योंकि शुक्र आपके पेट और गुप्तांग में भी तकलीफ दे सकते हैं, आ, कुछ सेक्सुअल आपको तकलीफ दे सकते हैं, कुछ प्राइवेट पार्ट में कोई तकलीफ दे सकते हैं। किसी प्रकार का आपको ये समझना होगा कि जो नाभि से नीचे का हिस्सा है, पेट और गुप्तांग, उस पर तकलीफ इस महीने आ सकती है। जो लोग पाइल्स के मरीज हैं या खान पान प्रॉपर नहीं है, उन लोगों को ज़्यादा तकलीफ आती है। दुश्मनों का पारा इस महीने कोई कमज़ोर ना कहा जा सकता है, ना अच्छा कहा जा सकता है, एज यूजुअल नॉर्मल रहेगा, लेकिन आपको दुश्मनों को दोस्त बनाने की काबिलियत अपने अंदर पैदा करनी होगी। बढ़ते आगे, इस महीने जो लोग जॉब कर रहे हैं और जो प्रोफेशनल फील्ड में हैं, जॉब के लिए शुरुआती दौर में शुक्र बुध का लक्ष्मी नारायण योग है। अगर आप ऐसी कुछ प्लानिंग करें कि अगर आपको जॉब चेंज करनी है तो उसके लिए परफेक्ट टाइम है एक और दो तारीख को। हालांकि होली का टाइम है, छुट्टी का अवसर भी रहता है, रिलैक्स मोड में रहते हैं, लेकिन आपको अप्लाई जरूर उस टाइम कर देना चाहिए। मान लीजिए कि आप नहीं कर पाते हैं तो आपको फ्राइडे को अप्लाई करना चाहिए, और वो भी सूर्य अस्त के आसपास, मतलब पाँच से आठ नौ बजे के बीच में अगर आप अप्लाई करते हैं तो अच्छा रहेगा। मतलब कंप्यूटर के माध्यम से फ़ोन करते हैं, जो भी आपका सिस्टम ईमेल करने का, वो आपको फ्राइडे के दिन करना चाहिए। मान लीजिए कि आपको इस महीने प्रोफेशन के लिए किसी जगह का ट्रैवल करना है तो जो ट्रैवल डेट्स दी है उसका आपको अनुपालन करना होगा। इस महीने कुल मिलाकर सूर्य चौदह तारीख तक तो आपके टेंथ हाउस में विराजमान है। जो लोग सरकारी नौकरी से जुड़े हुए लोग हैं उनका जब सूर्य इलेवंथ हाउस में चले जाएंगे और उस पर राहु की नौवीं दृष्टि रहेगी, झूठे लांछन आरोप, पेड़ आप लगाएंगे, फल कोई और खाएंगे, जॉब में काम आप करेंगे, मजे कोई और लेके जाएंगे। इससे दुखी नहीं होना चाहिए, लेकिन कोई आपको दुखी कर दे, आपको झूठे लांछन आरोप में फंसा दे, ऐसा कोई काम मत करिएगा। और अपने राज को इस महीने छुपा कर रखना होगा, किसी को भी मत बताइए। और वैसे भी ये दुनिया में लोग आपके खुद के दुख से तो कम दुखी है और दूसरों के सुख से ज़्यादा दुखी हैं, उसमें कई प्रकार के हमें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। इस महीने धीरे धीरे तरक्की मिलेगी, लेकिन हमें मेहनत थोड़ी सी ज़्यादा करनी पड़ेगी। एकदम तरक्की का कोई योग इस महीने नहीं है। हालांकि सात तारीख तक मंगल सेवंथ हाउस में बैठकर रोचक योग से चौथी दृष्टि से टेंथ हाउस को देखेंगे और शनि तीसरी दृष्टि से टेंथ हाउस को देख रहे हैं, ये दो प्लस पॉइंट है। और बृहस्पति भी अपनी पांचवी दृष्टि से टेंथ हाउस को देखते हैं, तो वर्कहॉलिक किस्म का आपका महीना कहा जा सकता है। पर इससे डिस्टर्ब नहीं होना है। जिन लोगों को जॉब सीकर्स है उन लोगों के लिए भी ये महीना परफेक्ट है। लेकिन कई बार हम जॉब अप्लाई करके घर पे ड्राइंग रूम में बैठे रहते हैं, नहीं, आपको हाथ में हाथ रखकर बैठना नहीं होगा, आपको कर्म करना होगा, अप्लाई करना होगा। ये भी जरूरी नहीं कि आप जिस शहर में रहते हैं वहीं जॉब अप्लाई करें, दूर दराज में करिए तो उसमें ज़्यादा सफलता मिलने के चांस बनेंगे।
शनि की ढैया चल रही है, इस वजह से तीन दिन का काम तेरह दिन में होगा, तो कुछ आपको प्रेशर जो है ना हैंडल करना होगा। तो वृषभ राशि के लिए ओवर ओवरऑल जो ये महीना है वो अच्छा ही कहा जा सकता है। आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत आशीर्वाद और प्यार भरा नमस्कार। जन्म कुंडली का निर्माण हम सब के जिंदगी में खुशियों की एक चाबी है। हम सब जन्म कुंडली बनाते तो जरूर हैं, लेकिन उसे हमें देखना नहीं आता है। इसका एक आसान तरीका हमने खोज निकाला है। हम बनाएंगे आपकी जन्म कुंडली। नौ ग्रह, सत्ताईस नक्षत्र, कुंडली के बारह भाव और बारह राशियों पर आधारित ज्योतिष वह ज्ञान है जो हमें भविष्य के बारे में तो जानकारी देता ही है। कई बार हम लोग ये गलती करते हैं कि बरसात में छाता हमें भीगने के बाद याद आता है। हम आपकी जन्म कुंडली के आधार पर बताते हैं कि आपकी कौन सी दशा अच्छी रहेगी और कौन सी बुरी, और क्या उसका उपाय किया जा सकता है। कई बार आपने देखा होगा कि आपके बच्चे वो सब्जेक्ट लेते हैं जिन सब्जेक्ट को लेने के बाद उसकी पढ़ाई करने के बाद वैसी जॉब नहीं मिलती है। तो क्या कारण है कि हमने कहीं गलत सब्जेक्ट का चयन तो नहीं कर लिया है? हमें नौकरी करनी होती लेकिन हम बिजनेस करके घाटा खाते हैं। हमें बिजनेस करना होता है लेकिन हम नौकरी कर रहे होते हैं। हम शादी का मुहूर्त जाने बिना शादी कर लेते हैं, कुंडली का मिलान किए बिना शादी कर लेते हैं। ऐसे चंद तमाम प्रश्नों के जवाब हम देंगे आपकी जन्म कुंडली का निर्माण करके। आप वो सब कुछ इस जन्म कुंडली से जान पाएंगे जो आपके लिए जानना जरूरी है। जन्म कुंडली के निर्माण के लिए आप हमारे जोधपुर कार्यालय में संपर्क कर सकते हैं और पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। भगवान श्री गणेश जी के आशीर्वाद के द्वारा बनती है जन्म कुंडली, जिससे हमारे जीवन में रिद्धि और सिद्धि आती है।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 029151900000, 2432625, 9829026625, 8955896625। Email info at the rate graho ka khel dot com dot I N. Website W W W dot graho ka khel dot com dot I N.